नवश्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चले जानते हैं बिहार की अब तक ही बड़ी खबरों को माध्यम से यह सुनवाई करते वे आदेश जारी क्या है कोट ने राज्य सरकार और बिहार विद्याले परिक्षा समीती को कानूनी और तथ्यात्मक पहलूओ पर विस्टर जवाब दाखिल करने का आदेश भी दिया है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे लोगों की तर का होगा निर्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने विकास के लिए बिहार चुनाव के दौरान प्रचार करते वक्त आवागमन को सुगम बनाने की बात कही थी इस इक्रम में अब बिहार को केंद्र ने बड़ी सौगात दी है जिसके तहत राजधानी पटना से आरा हो होते हुए सासाराम के लिए ग्रीन फील्ड का निर्मान करवाय जाएगा यानि की नई सडक बनेगी लगभग 130 किलोमीटर लंबी इस सडक को बनाने में 35 करोर रुपए खर्च होंगे इन में जमीन अधिकरहन की राशी भी शामिल है एन एच आई के छेत्रिय अधिकारी चं केंडरों ने जारी की सूची, फोरेस्ट कार्ड और फोरेस्टर के लिए होने वाली भरती परीक्षा के लिए परीक्षा केंडरों की तरफ से सूची जारी कर दी गई है इसे Central Selection Board of Constable की आधिकारिक वेबसाइट पर जा कर देख सकते हैं बिहार में फोरेस्ट के 484 और बिह बिहार फोरेस्ट के 236 पदों पर भरतिया होनी है इन पदों पर भरतियों के लिए लिए परीक्षा 16 और 20 दिसंबर को होगी है परीक्षा Central Selection of Board Constable की तरफ से आयोजित की जाएगी यह न्यूकतियां बिहार परियावरन वन एवं जलवायू परिवरतन विभाग में होगी जोन अभरतियों ने इसके लिए आवेदन किया हो वो Central Selection Board of Constable की वेबसाइट पर जाकर अपने रोल नंबर के अनुसार परिक्षा केंद्र और डीटेल अड्रेस चेक कर सकते हैं दोनों परिक्षाओं के लिए वेबसाइट पर अलग-अलग नोटेस दिये गे हैं जिसके प पूश्रे सेविधान परिश्रत में कल राबरी देवी और सुशील मोधी आमने सामने देखने को भी दे राबरी देवी ने जहां सुशील मोधी पर आरोप लगाते वे कहा कि लोधिपुर में इनका थाई सो से तीन सो घर बना हुआ है वहीं इस मुद्धे पर बिहार के 750 करोर की मॉल गोला रोड के पास बनाय जा रहा है जो CBI और ED ने जब्त कर लिया है नैतिकता है तो तेजस्त्वी आदब को विधान सभा में प्रतिपक्ष के नेतापत से स्तीफा दिलाय जाए इसके साथ ही मुकेश सेहनी पर भी राबरी देवी ने निश्राना साथा जिस से टक्राने वाले समुद्री चक्रवात निवार का आज असर देखने को मिलेगा हरा कि शुक्रवार को भी पूरे बिहार में यह देखा गया शुक्रवार पूरे दिन बिहार में बादल चाय रहे कहीं कहीं जगों पर धूब भी देखने को मिली और देर रात तक कहीं जगो में भी गिरावर्ट देखने को मिल सकती है इसकी बाद प्रदेश में थंड बढ़ जाएगी पच्चिमी विभोक्ष की दस्तक और निवार तूफान का सर बिहार में भी शुक्रवार को देखने को मिला और दिन का तापमान 4 डिगी सल्सियस कम दर्ज किया गया आज बिहारी थे उन्होंने 1929 से 1952 तक मिथला छेत्र में अपने परिवार के संपदा पर अपना खिताब रखा जब भारत की स्वतनता के बाद इस तरह के शीर शक समाप्त कर दिये गया थे बिहार पुलिस दरोगा भरती के मुख्य परिक्षा 102 केंद्रों पर होगी कल बिहार पुलिस अवर सिवायों की तरफ से रविवार को दरोगा की मुख्य परिक्षा ली जाएगी परिक्षा की सभी तरह की तयार या पूरी कर ली गई है परिक्षा को बहतर तरीके से आयोज नामे काफी संख्या में केंद्र बनाए गये हैं, मुख्य परिक्षा के लिए करीब 50,006 परिक्षा थी सफल हुए थे जिसमें से 2,446 पदो पर नियुक्ती होनी है, दूछरी तरफ आयों की तरफ से COVID-19 के माहौल को देखते वे परिक्षा की विवस्था में विशेश इंतज परिक्षा के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन किया जाएगा, छात्रों को परिक्षा के इंदर पर एक घटने पहले रिपोर्टिंग के लिए बुलाए गया है जो इसके बाद दोनों के परिवार पर व्यक्तिगत टिपणी भी की गई, वहीं इस पूरे मुद्दे को लेकर लालू प्रसाद यादव की छोटी बेटी राजरक्ष्मी यादव ने सोशल मीडिया से नितीश कुमार पर निशाना साथ है, जो आपने भाशन दिया है, आप आपको शोभा नहीं देती, विचार करिए, राजधानी पटना में दिखा कोरोना का कहर देश भर में COVID-19 की बढ़ती संख्या को देखकर हाहा कार मचा हुआ है, बिहार में भी COVID-19 के मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है, राजधानी पटना में प्रसाशन ने 14 नए कंट कंटेन्मेंट जोन बनाये गया है, उसे सील करने की कारवाई आजसे शुरू कर दी गई है, बताय जा रहा है कि जिनलाकों को कंटेन्मेंट जोन घोशित किया गया है, उनके प्रवेश द्वार पर ही बैरिकेडिंग की जाएगी, मधुबनी में मुख्यमंत्री नितीश कु की सुरक्षा विवस्था पर भी सवाल उठाए गये थे, जो इसके बाद अब हरलाखी पुलिस ने चुनावी सभा के दौरान मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर आलूफ व्याज फेकने वालों को हिरासत में ले लिया है, बिहार वधान सभा चुनाव प्रचार के दौरान यह वाक्या हुआ था, मिली जानकारी के नुसार हिरासत में लिया गया व्यक्ती, गणगौर थाना छेत्र के राजुनंदन यादव के रूप में पहचाना जाता है, हाला कि चुनावी रैली के दौरान सीम ने मंच से उसे छोड़ देने का निर्देश दिया था, लेकिन सी प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परशद ने इस बात की जानकारी दी और कहा है कि सीट माट्रेक्स श्रनिवार को जारी होगा, मिरिट लिस्ट पहले के नुसार ही रहेगी, लिस्ट BCECEB के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, मिरिट लिस्ट में आने वाले का एक और मौका दिया गया है, मिरिट लिस्ट में श्रमल स्टूडेंस सीट अलोट्मेंट के लिए चॉइस फिलिंग अप 29 नवंबर से 1 दिसमबर तक कर सकते हैं, BCECEB ने कहा कि 24 नवंबर तक चॉइस फिलिंग और लोकिंग से वंचित होने वाले स्टूडेंस को एक और म बल्ले बाजी करते हुए श्रत की अपारी खेली, जबकि माक्समेल ने आखरी के ओवरों में ताबर तोड़ बल्ले बाजी करते हुए उस्ट्रिलिया को 374 के मजबूर टोटल तक पहुचाया, जबाब में हार्दिक पांडिया ने 90 और शुखरदवन ने 74 रनों की पारी ख खेली, इसके बावजूद भी भारते टीम 50 और में 8 विकेट के नुकसान पर मात्र 308 रन ही बना सकी, इसके बाद ऑफस्पिन गेंद बाज हरबजुन सिंग ने टीम की प्रदर्शन से नाखुश हो करके उन्होंने हार के लिए भारत की फील्डिंग को जिम्मेदा ठहराया है, चीजे भारत के पक्ष में नहीं गई है, उन्होंने ये भी कहा है, मैं यहाँ जरूर कहूंगा कि भारत ने टुकडो में अच्छी क्रिकेट खेली है, लेकिन टीम की फील्डिंग काफी खराब रही, बहुत मिस्फील्ड हुआ, बहुत क्याच भी छूटे जोहार का कार सना खान ने पती के साथ किया अपनी तस्वीर शेर, सना खान निकाह के बाद शादी की फोटो शेर करती रहती है, हाली में उन्होंने अपनी नई तस्वीर शेर किया, जिसमें वो वाइट गाउन में नजर आ रही है, सना इसमें काफी खूबसूरत लग रही है, एक फोटो सना इन दिनों अपने ससुराल वालों के साथ quality time spend कर रही है हाली में वो पती के साथ drive पर गई थी इसके लावा उनकी सास ने भी उनके लिए special बेरियानी भी बनाई थी सना ने परिवार वालों की मौजूदगी में मौलाना मुफ्ती अनस के साथ सूरत में निकाह किया देश में कोरोना प्रभावितों की संख्या पहुची 93 लाग के पार देश में कोरोना प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है स्वास्तमंत्रारे की तरफ से साजहा की गई जानकारी के नुसार भारत में पिछले 24 गंटे में कुल मिला कर 41,322 मरीजों की पु अब तक पूरे देश में कोरोना का प्रभाव कम होता जा रहा है जिस तरह से बीते कुछ दिनों से कोरोना के नए मामलों में गिरावर देखने को मिल रही है मैं आपको बता दे भारत में अब तक कुल मिलाकर 87,69,79 मरीज ठीक हो चुके हैं जिसके परिनाम से रूप भारत में 4,54,940 सक्रिय मामले हैं तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों राजुका सवाल को चिस प्रकार है हालिया सीरीज ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में खेले गए मैच में भारत के हारने का मुख्य कारण क्या हो सकता है अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेटे डहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दवारा ना भूले धन्यवाद